तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना तेल का बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी नाश्ता। इसमें आपको ढोकला, इडली और रोल तीनों का टेस्ट मिलेगी। तो रोज़ का ढोकला इडली छोड़िए, एक बार इस नाश्ते को बनाइए, यकीन मानिए यह नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगी। तो इसे किस तरह से बनाया जाता है चलिए इसे देख लेते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे एक बाउल। इसमें हम लेंगे एक कप सूजी। तो ये बारीक वाली सूजी है, अगर आपके पास मोटा वाला सूजी है तो इसे एक बार आप मिक्सर में चला लीजिए। साथ ही में लेंगे आधा कप दही और इसी कप से आधा कप इसमें हम पानी डालेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। और ये लीजिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब इसे हम ढक देंगे और इसे ढक के पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल सके। तब तक हम इसका स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग के लिए हम यहाँ पर चार आलू को बॉयल करके मैश कर लिए हैं।
इसमें हम डालेंगे एक छोटे साइज़ की बारीक कटी प्याज, साथ ही में डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्च। दो चम्मच हम यहाँ पर फ्रोजन मटर ले लिए हैं। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो उसे आप बॉयल करके ले लीजिए। वैसे सब्जियाँ डालना इसमें ऑप्शनल है। और साथ ही में डाल देंगे दो चम्मच के जितना बारीक कटी शिमला मिर्च। तो मेरे पास शिमला मिर्च था तो मैंने इसमें डाल दिया है।
अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच भुना कुटा धनिया पाउडर। इससे बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है इसमें। आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। तो यहाँ पर मिर्च आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग।
आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर,
आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। आप इसके जगह चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अब टेस्ट को अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और साथ ही में डाल देंगे खूब सारा बारीक कटी हरा धनिया। अब ये सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, सारे चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये चटपटा सा स्टफिंग बनके तैयार हो गया है। अब इसमें से हम थोड़ा सा इस तरह से पोषण लेंगे और इसका हम रोल बना के तैयार करेंगे। तो इसे हमें इस तरह से एक बड़े साइज़ का रोल बना के तैयार करना है। ये देखें इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए एक रोल मैंने बना लिया है और इसी तरह से बाकी का भी रोल बना के तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये जो नाश्ता है बहुत ही जल्दी बन जाती है। इस नाश्ते को बनाने में कोई भी झंझट नहीं है और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। और यहाँ पर देखिए सारे रोल मैंने बना लिया है। अभी इसे हम साइड रखेंगे। अब यहाँ पर देखिए हम गिलास ले लिए हैं क्योंकि आज का नाश्ता हम गिलास में ही बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप कोई भी बड़ा या छोटा गिलास ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। तो गिलास तो हर किसी के घर में होती है। अब गिलास को हल्का हल्का ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि जब इसमें हम नाश्ता डालें तो वो अंदर से चिपके ना। तो यहाँ पर मैंने सारे गिलास को अंदर से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अभी इसे हम साइड रखेंगे। और यहाँ पर देखिए बैटर को रखे हुए आठ से दस मिनट हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गया है और ये पहले से थिक भी हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ जाए। और पानी डालने के बाद इसे एक बार और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अभी भी ये थोड़ा सा थिक लग रहा है, तो इसमें और थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो एक साथ पानी इसमें नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे मिक्स करते जाना है।
तो लीजिए, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर देखिए, इसका जो कंसिस्टेंसी है इस तरह से होनी चाहिए।
जिस तरह से हम इडली या डोसा के लिए बैटर तैयार करते हैं ना, बस उसी तरह से होना चाहिए। और ये एकदम परफेक्ट है। और इस तरह से बैटर तैयार करने के लिए हम यहाँ पर आधा कप पानी लिए थे, तो इसमें से एक चम्मच के आसपास पानी बच गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। आप इसके जगह एक छोटा चम्मच इनो फ्रूट साल्ट भी डाल सकते हैं। और साथ ही में डाल देंगे टेस्ट को अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पर मैं आधा छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये एक्टिव हो जाए और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इसे मिक्स करते जा रही हूँ ये कितने अच्छे से फ्लफी हो रहा है। तो बस इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है।
और मिक्स करने के बाद इसे हमें रखना नहीं है, फटाफट से गिलास में भर लेंगे। तो इस तरह से गिलास लेंगे और पहले गिलास में हम एक चम्मच बैटर डालेंगे। उसके बाद ये जो रोल बना के रखे थे इसके हम सेंटर में रख देंगे इस तरह से देखें। और इसे इस तरह से रखने के बाद इसके चारों तरफ से साइड साइड से बैटर डालेंगे। और बैटर को हमें पूरा ऊपर तक नहीं भरना है, क्योंकि ये जब पकेगी तो और भी वो फूल के ऊपर तक हो जाएगी। तो बस हमें इतना ही भरना है और हल्का सा इसे हमें इस तरह से टैप कर देना है। और इसी तरह से हम सारे गिलास में बैटर भर लेंगे। तो पहले आपको इस तरह से एक चम्मच बैटर पहले डाल देना है गिलास में, उसके बाद इस तरह से आप रोल रखिए, उसके बाद इसके चारों तरफ से बैटर को भर दीजिए। तो पहले वाला गिलास में मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाल दिया है, इसमें थोड़ा सा हम कम डालेंगे। तो लीजिए गिलास में मैंने बैटर को अच्छे से भर लिया है और जितना हमने बैटर बनाया है उतना में ये तीन गिलास में आ गए हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने पहले ही पानी गर्म होने के लिए रख दिया था और यहाँ पर पानी अच्छे से गर्म हो गया है।
अब इस तरह से कोई रिंग ले लेंगे और इसका हम सेंटर में रखेंगे।
अब इसके ऊपर हम गिलास रख देंगे। तो गिलास को यहाँ पर आप केयरफुली रखिएगा क्योंकि कढ़ाई में भी बहुत गर्म है।
तो आप चाहे तो बिना रिंग के भी बना सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये कढ़ाई जो है राउंड में है
तो इसमें ये अच्छे से गिलास नहीं बैठ पाएगी। अगर बराबर तले की कढ़ाई है तो उसमें आप डायरेक्ट पानी में भी रख सकते हैं।
अब इसे हम एक बड़े से बर्तन से इस तरह से कवर कर देंगे
और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए स्टीम पे रखेंगे। और यहाँ पर देखिए इसे स्टीम पर रखे हुए पंद्रह मिनट हो गया है। अब इसका हम ढक्कन हटाएंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान से हटाइएगा क्योंकि ये ढक्कन बहुत ही गर्म है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये फूल गए हैं।
अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा बैटर भर दिया था ये ऊपर तक आ गए हैं। तो थोड़ा सा आप एक इंच कम ही बैटर भरिएगा तो इस तरह से आ जाएंगे। तो लीजिए इसे मैंने निकाल लिया है और ये अभी बहुत गर्म है, तो थोड़ा सा इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम डिमोल्ड करेंगे। और यहाँ पर देखिए ये हल्का हल्का ठंडा हो गया है, पूरी तरह से ये ठंडा नहीं हुआ है, हल्का हल्का ये गर्म ही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये साइड साइड से छोड़ने लगा है, ये देखें। तो इस तरह से ना आपको पूरी गिलास नहीं भरना है, जब इस तरह से थोड़ा एक इंच कम भरिएगा ना तो इस तरह से ये परफेक्ट आएंगे। और देखिए पहले वाला गिलास को मैंने ज़्यादा भर दिया था, आप देख सकते हैं कितने ऊपर तक गया है। अब एक नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ से इसके चारों तरफ से छुड़ा लेंगे इस तरह से, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। उसके बाद इसे हम हल्का सा इस तरह से टैप करेंगे और ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया है।
तो बस सभी को हम इसी तरह से निकाल लेते हैं। बस साइड से आपको हल्का सा चाकू से छुड़ा लेना है, उसके बाद इस तरह से टैप कीजिए। और ये देखिए ये भी कितने आसानी से निकल गए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट और जालीदार बने हैं।
तो लीजिए सभी नाश्ते को मैंने डिमोल्ड कर लिया है और यहाँ पर मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ये देखें इसमें कितनी अच्छे से जाली आई है और ये कितने एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं। तो चलिए इसका हम पीसेस कट कर लेते हैं। तो पीसेस यहाँ पर आप अपने हिसाब से थोड़ा सा बड़ा या छोटा कट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे इस तरह से एक एक इंच के दूरी पर कट कर रही हूँ। ये देखें, बिना तेल का यह नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर बनाइएगा, यकीन मानिए यह नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगी। और जिनको तेल खाना पसंद नहीं है उनके लिए तो यह नाश्ता एकदम परफेक्ट है और साथ में बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए इसी तरह से हम सभी का पीसेस कट कर लेते हैं। तो लीजिए सारे नाश्ते बनके तैयार हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं, देख के कितनी टेम्पटिंग लग रही है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। अगर आप तेल खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगती हैं। लेकिन अगर आप इसे क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो इसे आप थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। तो चलिए इसे थोड़ा सा हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए गैस के ऊपर एक पैन या कढ़ाई रखेंगे, इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच तेल।
अब तेल को इसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे। इसे फ्राई करने में ज़्यादा तेल नहीं लगता है, बस एक चम्मच तेल में ये अच्छे से नाश्ता सिक के तैयार हो जाएगा। तो बस इसके ऊपर इस तरह से नाश्ता डाल देंगे और इसका दोनों साइड चेंज करते हुए अच्छे से सेक लेंगे। सेकने से यह नाश्ता थोड़ा सा ये क्रिस्पी हो जाती है। तो लीजिए इसे मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है और ये बाहर से एकदम क्रिस्प बनी है और इसमें दोनों साइड से अच्छे से कलर आ गई है, ये देखें। तो ये अच्छे से फ्राई हो गया है, बस हमें इतना ही फ्राई करना था। तो अब इसे हम निकाल लेंगे।
और इसे फ्राई करने में भी ज़्यादा तेल नहीं लगा है, सिर्फ एक चम्मच तेल में ही अच्छे से फ्राई भी हो गया है।
तो लीजिए थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लिया है और थोड़ा मैंने बिना फ्राई का ही रखा है, क्योंकि ये दोनों ही बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इसमें आपको ढोकला, इडली और रोल तीनों का टेस्ट आएगी। तो रोज़ के ढोकला इडली छोड़िए और एक बार इस नाश्ते को बनाइए, यकीन मानिए ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और रेसिपी ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी आपको पसंद है तो अपना फीडबैक देना ना भूलें।